Hello जी, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। Wish you all a very warm welcome to this wonderful session of Aakash BYJU'S NEET YouTube channel. मैं आपका अपना डॉक्टर सचिन कपूर एक बार फिर से आपके सामने हूं एक और बेहतरीन सेशन लेकर के। Digestion and absorption human physiology का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर। इससे पहले तीन लेक्चर्स हम ऑलरेडी कर चुके हैं। प्लेलिस्ट जरूर एक्सप्लोर कर लीजिएगा, प्लेलिस्ट में आपको पीछे के सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे, ठीक है। एंड I am sure कि आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़े हुए हैं, बिकॉज टेलीग्राम पर हम आपके साथ सभी सेशंस के पीडीएफ यानी कि नोट्स शेयर करते हैं, और इसके अलावा हर लेक्चर से रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको टेलीग्राम पर दी जाती है, राइट जी। Vishal, Rakhi, Devendra, Nikunj, welcome everyone, welcome to this wonderful session. And अपनी नोट्स कॉपीज अपने साथ तैयार रखिएगा। ANTHE Aakash national talent hunt examination पूरे भारत का एक बहुत ही बेहतरीन Scholarship एग्जाम। हर बच्चा ये चाहता है कि इस एग्जाम को क्लियर करके वो cash prizes, 100% scholarship and even a chance to win a trip to NASA जीत सके। सो मेरी तहे दिल से शुभकामनाएं हैं आप सभी के लिए। ANTHE एग्जाम के लिए रजिस्टर जरूर कीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और बड़ा ही आसान प्रोसीजर है ANTHE के लिए रजिस्टर करने के लिए। एक बात मैं आपको और बताना चाहूंगा, दोपहर तीन बजे भी मैं आप लोगों से मिलता हूं, और कब? ट्यूसडे को एंड थर्सडे को। पूरे वीक का टाइम टेबल आपके सामने है इस समय। ड्रॉपर बैच भी चल रहा है जी हमारा, दो बजे से तीन बजे तक, तीन बजे से चार बजे तक, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday रोजाना हम आपको पढ़ा रहे हैं, ओके। और उसके अलावा आप जानते हैं फ्राइडे के फ्राइडे यानी शुक्रवार को मैं छह बजे आपसे मिलता हूं ह्यूमन फिजियोलॉजी के लिए। ट्यूसडे एंड थर्सडे को पांच बजे भी मिलता हूं आपको, और ट्यूसडे एंड थर्सडे को पांच बजे हम क्लास ट्वेल्थ का जेनेटिक्स पढ़ रहे हैं। सारे लेक्चर्स चैनल पर अवेलेबल हैं, समय निकालिए और जरूर देखिए। Aakash BYJU'S की ये ऐप अपने एंड्रॉयड फोन में, आईफोन में जरूर इंस्टॉल कर लीजिए। 14 डेज के लिए हम आपको फ्री ट्रायल दे रहे हैं। बेहतरीन diagrams, wonderful videos, animations, question bank, सारी चीजें आपको मिलेंगी। One stop solution for all your needs. And what is that one stop solution? Aakash BYJU'S app. Video को लाइक कर दीजिए, शेयर कर लीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को अपने साथ जोड़िए और फिर सफर को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है जी। Hope you all are excited. चलो सुनो, आ, अपने हर सेशन की शुरुआत जो है मैं एक प्यारी से कोटेशन के साथ करता हूं, तो आज मेरे पास क्या कोटेशन है आपके लिए। एक दीपक स्वयं नहीं बोलता, प्रकाश उसका परिचय देता है। आप भी बोलने के बजाय अपने ज्ञान का प्रकाश फैलाएं, राइट? मेहनत इतनी खामोशी से करें कि सफलता शोर मचा दे। यही जीवन का मूल मंत्र है। इसे आप अपना लीजिए और आप डेफिनेटली सक्सेसफुल जरूर होंगे। सो इसी प्यारी से नोट के साथ आज के इस सेशन की शुरुआत करते हैं। बीच-बीच में आपसे बातचीत भी करते रहेंगे, आपका हालचाल भी पूछते रहेंगे। डाइजेस्टिव सिस्टम की जब हम बात करते हैं तो मुख्य रूप से दो चीजों को पढ़ना है, एलिमेंट्री कैनाल और उसके साथ जुड़ी हुई अलग-अलग तरह की डाइजेस्टिव ग्लैंड्स। एलिमेंट्री कैनाल में क्या-क्या इंक्लूडेड है? Mouth, pharynx, oesophagus, stomach, small intestine and large intestine. अपने पिछले सेशंस में हम बकोफेरिंजियल कैविटी यानी माउथ एंड फेरिंग्स के बारे में पढ़ चुके हैं, इसोफेगस के बारे में भी पढ़ चुके हैं एंड स्टमक के बारे में भी ऑलरेडी प्रीवियस सेशंस में कवर कर चुके हैं। वीडियोस अवेलेबल हैं चैनल पे, जरूर देख लीजिएगा। आज हम जिक्र करने वाले हैं small intestine and large intestine का। तो चलिए शुरुआत करते हैं small intestine से। नाम जरूर स्मॉल है लेकिन ये काफी लंबी होती है। क्या आप जानते हैं small intestine को small intestine कहते क्यों हैं? हिंदी में हम छोटी आंत, बड़ी आंत बोल देते हैं ना। large intestine की कंपैरिजन में इसका डायामीटर जो है वो कम होता है। चलिए, small intestine कहां से शुरू होती है? भाई स्टमक का स्ट्रक्चर याद कीजिए। मान लीजिए ये है इसोफेगस, ये है स्टमक। स्टमक के अलग-अलग हिस्से याद हैं आपको? Cardiac region, fundic region, pyloric region. तो यहां पे पाइलोरिक स्फिंक्टर होता है, है ना? Shall I write here? This is pyloric sphincter. Pyloric sphincter regulates the passage of chyme. Stomach में कायम होता है ना, जो बोलस ऑफ फूड स्टमक में पहुंचा, उसके साथ acidic contents of the stomach mix up हो गए तो वो कायम बन गया। कायम को आगे पहुंचाना है, आगे यानी कि कहां? यानी कि small intestine के इस पहले हिस्से में, जिसे duodenum कहा जाता है। सो small intestine का पहला हिस्सा क्या है मेरे बेटा? duodenum. तो पहला पॉइंट small intestine के लिए, it begins at pyloric sphincter of the stomach. जहां पे ईसोफेगस आके स्टमक में खुल रही है, यहां पर भी आपको स्फिंक्टर बताया था, कार्डियक स्फिंक्टर या लोअर गैस्ट्रोइसोफेजियल स्फिंक्टर। ओके, It is 2.5 centimetre in diameter. इसका डायामीटर, इसका व्यास बताया गया है लगभग 2.5 सेंटीमीटर। लंबाई इसकी 3 मीटर है एक लिविंग पर्सन में, एक जिंदा इंसान में, और लगभग 6.5 मीटर एक कैडावर में। कैडावर समझते हैं? डेड बॉडी, लाश। जब आप मेडिकल कॉलेज में जाएंगे तो आप कैडावर डाइसेक्ट करेंगे तो आप देखेंगे कि small intestine बहुत लंबी है। ऐसा कैसे हो जाता है? मृत्यु के पश्चात small intestine लंबी क्यों हो जाती है? बिकॉज जो intestine के स्मूथ मसल्स होते हैं, डेथ के बाद वो मसल्स रिलैक्स कर जाते हैं और उन मसल्स की रिलैक्सेशन के कारण small intestine ज्यादा लंबी नजर आती है। So it is due to loss of smooth muscle tone after death. Clear है जी? Small intestine को कह तो दिया small intestine, but, uh, is it actually small? क्या ये छोटी है? Well, uh, the average height of a man is 1.7 meters और small intestine 6.5 मीटर के करीब लंबी है। तो भाई मानसी बेटा छोटी तो नहीं है, ये है तो काफी लंबी। तो फिर स्मॉल शब्द का प्रयोग क्यों करा? Why we call it small intestine? Can you tell me what is the reason? बताइए बेटा। Akshita, Soham, Mansi, Ruchita, what is the reason why it is called small? Because of the smaller diameter. इसका डायामीटर कम है, एकदम सही कहा आपने। चलिए एक प्यारा सा काम करेंगे। जिन्होंने अभी तक, जिन्होंने अभी तक लाइक का बटन नहीं दबाया है, जल्दी से सेशन को लाइक कीजिए, ज्यादा लोगों के साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। हमेशा कहता हूं ये बात, आपको हम क्वालिटी एजुकेशन दे रहे हैं, बस आप इतना काम कीजिए, उसे और लोगों तक जरूर पहुंचाइए। किसी का मार्गदर्शन कर देना बहुत बड़ी बात होती है, है ना। Small intestine के तीन हिस्से होते हैं, duodenum, jejunum and ileum. Clear है बच्चे? Duodenum, jejunum and ileum, तीन हिस्से हैं। तीनों की अपनी अपनी विशेषताएं हैं जो हम जानते हैं। सबसे पहले duodenum के बारे में जानते हैं, ठीक है जी। So we are going to study the anatomy of the small intestine. Duodenum बिल्कुल शुरुआत का हिस्सा है। The first region of the small intestine is duodenum. Okay, इसके बारे में क्या-क्या याद रखना है? It is shortest and it is the widest part of the small intestine. छोटा है और 25 सेंटीमीटर के करीब है और लगभग 20-25 सेंटीमीटर लंबाई ईसोफेगस की भी होती है। It extends about 25 centimeters until it merges with jejunum. Duodenum के बाद अगला हिस्सा है jejunum. Duodenum को सी शेप या यू शेप भी कहा जाता है। शेप जो है इसकी सी शेप या यू शेप है। अब्दुल्ला कह रहे हैं मैं 9th क्लास में हूं, I want to prepare for NEET exam. बहुत अच्छी बात है, आप हमारे लेक्चर्स देख सकते हैं।
Duodenum शब्द का मतलब क्या है? बारह, twelve. Duodenum means twelve. It is so named because it is about as long as the width of twelve fingers. बारह उंगलियां एक साथ जोड़ दी जाएं तो जितनी विड्थ उनकी बनेगी लगभग उतनी इसकी लंबाई है, इसलिए हमने इसे duodenum कहा है। शेप कैसी है? सी शेप भी है और यू शेप भी है। Function of duodenum of course बेटा small intestine में digestion एंड Absorption ही तो हो रहा है, है ना। इतनी हैरानी वाली बात आप क्यों शो कर रहे हो अक्षिता ऐसे इमोजीज भेज के, है ना। फंक्शन ऑफ duodenum मतलब what is the function of small intestine, ये तो फिफ्थ क्लास के बच्चे को भी पता होगा। It is the main site for digestion and absorption of food. Okay, now pyloric sphincter याद है ना आपको? पाइलोरिक स्फिंक्टर कहां था? स्टमक के पाइलोरस रीजन से, जहां से duodenum शुरू हुई है। इधर देख लीजिए, स्टमक भी हमने दिखा दिया आपको। Stomach is the most dilated, swollen part of the alimentary canal. Stomach is mainly a storage chamber. Stomach में प्रोटीन digestion की शुरुआत होती है। कौन से एंजाइम से? पेप्सिन एंजाइम से। क्लियर है जी? Now duodenum के बाद नेक्स्ट आती है jejunum. The second region of the small intestine is jejunum. तो हम कह सकते हैं कि भाई jejunum middle part of the small intestine है, लगभग एक मीटर लंबाई है, ये क्वाइल्ड है और jejunum ileum तक एक्सटेंड कर रही है। Jejunum शब्द का मतलब क्या है? Do you know what is the meaning of the word jejunum? Jejunum means empty. Empty मतलब खाली। ऐसा क्यों? Because जब एक इंसान की मृत्यु हो जाती है उसके पश्चात अगर आप डाइसेक्ट करके देखें तो jejunum में आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, ये खाली मिलेगी, इसीलिए हमने इसका नाम रखा है jejunum. सो small intestine का जिक्र कर रहे हैं, duodenum, jejunum और तीसरा हिस्सा क्या है? Ileum. So ileum is the final and the longest part of small intestine. तो एक क्वेश्चन ये पूछ सकते हैं कि small intestine का सबसे लंबा हिस्सा कौन सा है? ileum. और सबसे छोटा हिस्सा जो सबसे पहला है, duodenum, राइट? हाईली क्वाइल्ड है, लंबाई लगभग दो मीटर के करीब है। It joins the large intestine at a smooth muscle sphincter called ileocecal sphincter. ये भी इंपॉर्टेंट है, यहां भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि small intestine और large intestine जहां जाके मिल रहे हैं, the opening of the small intestine into the large intestine is guarded by ileocecal sphincter और उसके अलावा यहां पे इलियोसीकल वेल्व भी होता है। दोनों चीजें हैं, इलियोसीकल स्फिंक्टर, इलियोसीकल वेल्व, ताकि large intestine में जो भी चीजें प्रेजेंट हैं, undigested food, bacteria, वो सारी चीजें गलती से भी पीछे को small intestine में एंटर ना कर पाएं। इसलिए यहां पे प्रॉपर तरीके से ये स्फिंक्टर वर्क करता है। क्लियर है? रुचिता, सागर, बंदना, मानसी, लाइक जरूर करते रहिए और सेशन को शेयर जरूर करते रहिए। चलो अब मैं आपको ये क्या दिखा रहा हूं, जब आप एमबीबीएस फर्स्ट ईयर में जाएंगे, एनाटॉमी में डाइसेक्शन हॉल में जाएंगे, कैडावर आपको दिया जाएगा, एक लाश आपके सामने होगी, डेड बॉडी, स्मेल भी आ रही होगी उसमें से, आपको डर भी लग रहा होगा, आपको उसे डाइसेक्ट करना है, आपको उसमें intestine भी देखनी है, duodenum, jejunum, ileum, large intestine, urinary bladder, kidneys, lot many things you have to see. डर तो नहीं लगेगा तब? ठीक है, तो ये मैंने आपको कैडावर दिखाया और इसमें किस तरह से ये ऑर्गन्स नजर आते हैं वो आपको दिखा रहा हूं। मानसी, अभिषेक, स्फिंक्टर जो होता है it is ring of circular muscles. जैसे मैंने ये अंगूठी पहनी है, ये रिंग ऑफ सर्कुलर मसल्स है, तो मान लीजिए ये स्फिंक्टर है और ये टू वे फ्लो को रेगुलेट करेगा। वेल्व वन वे होता है, जैसे आप पढ़ते हैं कि भाई, अ, वेन्स में वेल्व होते हैं to prevent the backflow of the blood. चलो small intestine के अंदर ले चलता हूं आपको। Let us zoom inside the intestine. मान लीजिए हमने कैमरा डाल दिया और intestine के अंदर घुस गए हम और अंदर से देख रहे हैं intestine को। दिख रहा है आपको intestine की दीवार कैसी दिख रही है? ऐसे दिख रहा है ना, ऊबड़ खाबड़ सी फोल्डिंग्स बनी हुई है। सो small intestine की वॉल जो है it is thrown into folds. The folds are called, what are those folds called? कोई मुझे बता सकता है? Folds in the wall of small intestine, what are those folds called? The folds are called plicae semilunaris, or they are called valvulae conniventes, or they are called folds of Kerckring. Folds of Kerckring or valvulae. मुश्किल सा नाम लग रहा है ना, कोई बात नहीं, याद कर लेना, डॉक्टर बनना है आपने तो याद होना चाहिए आपको। सो small intestine की प्लाइके सर्कुलरिस, बिल्कुल सही कहा आपने, राइट राइट राइट, ठीक है जी। तो small intestine की वॉल अंदर से फोल्डेड है, जिसके कारण सरफेस एरिया बहुत ज्यादा हो जाता है। इन फोल्ड्स के ऊपर सब फोल्ड होते हैं and those sub folds are called villi, और फिर विलाई पर माइक्रोविलाई प्रेजेंट होते हैं। दिख रहे हैं ये fold? The wall of small intestine is thrown into folds. The folds are called folds of Kerckring. ठीक है, folds are, folds of Kerckring are highly developed in jejunum. Maximum जो है absorption jejunum में है।
Folds of Kerckring जिसका अभी जिक्र करा, they are highly developed, they are highly developed in jejunum. Folds of Kerckring are highly developed in jejunum. याद रहेगी ये चीज? Is it clear Abdul, Mansi, clear है? फोल्ड्स ऑफ कैरकरिंग कहां पे हाईली डेवलप्ड है? jejunum में। सो मैक्सिमम Absorption भी jejunum में होगा। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज बताने वाला हूं जिसपे क्वेश्चन पूछा जाता है NEET में कि पियर्स पैचेस क्या होते हैं। What are Peyer's patches? They are named after John Conrad Peyer. They are unique characteristics of ileum region. Peyer's patches are present in ileum region. What are they? Can anyone tell me? What are Peyer's patches? They are masses of lymphoid tissue. हमारी intestine में lymphocytes भी present हैं। Peyer's patches are masses of lymphoid tissue and these are characteristic feature of ileum region. Very important. Small intestine की histology की ये बातें ध्यान रखनी है। So Peyer's patches are clusters of lymphatic tissue and they are producing the lymphocytes. याद रहेगा जी? ओके, एक स्टूडेंट पूछ रहे हैं which is the longest part of small intestine? आप लेक्चर ध्यान से सुनिए, थोड़ी देर पहले ही इस चीज का जवाब दिया है मैंने। कान खुले रखिए, आंखें खुली रखिए, सब समझ आएगा। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। नाउ इन्हीं फोल्ड्स का जिक्र कर रहे थे, प्लाइके सर्कुलरिस, आप में से बहुत लोगों ने नाम बताया। इनको फोल्ड्स ऑफ कैरकरिंग या वेल्व्यूले कॉनिवेंटिस भी कह देते हैं। इनका काम क्या है? They increase absorptive surface area. अब इन्हीं फोल्ड के ऊपर सब फोल्ड भी होते हैं एंड उन सब फोल्ड्स को क्या कहते हैं? द सब फोल्ड्स आर कॉल्ड, जैसे ये स्ट्रक्चर जो है, द सब फोल्ड्स आर कॉल्ड विलाई। और फिर विलाई के स्ट्रक्चर को हम गहराई से देखें, यहाँ पे एपिथेलियल सेल्स हैं और उनके सरफेस पे ये ब्रश लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट हैं which are called microvilli. So villi have microvilli. So all these structures, valvulae conniventes, villi, microvilli, they increase the absorptive surface area. Small intestine का मुख्य काम यही है, एब्जॉर्प्टिव सरफेस एरिया को बढ़ाना। ठीक है जी। सो small intestine में जो सर्कुलर फोल्ड्स हैं, विलाई हैं, माइक्रोविलाई हैं, ये सब मिल करके एब्जॉर्प्टिव सरफेस एरिया को कई गुना बढ़ा देते हैं। अब आप एक क्रॉस सेक्शनल व्यू में भी देख लो। एक क्रॉस सेक्शनल व्यू आप काटेंगे, हमने दिखाया कि इतने हिस्से में duodenum का है, ये jejunum का व्यू दिख रहा है आपको, ये वाला जो है, है ना, और इधर हमने ileum का व्यू दिखा दिया आपको, ileum में पियर्स पैचेस दिखा दिए। Duodenum में ये एक इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे लेबल करी गई है, they are called duodenal digestive glands. Duodenum जो बिल्कुल शुरुआती हिस्सा है small intestine का, it has duodenal digestive glands. इनको ब्रूनर्स ग्लैंड्स भी कहते हैं। Important. What are Brunner's glands? Brunner's glands, they are also called duodenal digestive glands. They are also called duodenal digestive glands. ठीक है जी, क्या सिक्रीट करते हैं? वंश शर्मा बेटा आप उन्हें बिल्कुल इग्नोर कीजिए, मैं भी तो उनका मैसेज इग्नोर कर रहा हूं ना, करने दीजिए उन्हें, जो आप बिल्कुल मेरी बातों पे फोकस कीजिए। ब्रूनर्स ग्लैंड्स का दूसरा नाम ड्यूओडेनल डाइजेस्टिव ग्लैंड्स। ये mainly mucus and bicarbonate ions बनाती है। Small intestine पूरी की पूरी में कई तरह के ग्लैंड्स हैं, अभी हम आगे इंटेस्टिनल ग्लैंड्स का जिक्र करेंगे, तो ध्यान रखना duodenum में ब्रूनर्स ग्लैंड्स हैं, ड्यूओडेनल डाइजेस्टिव ग्लैंड्स हैं। सब म्यूकोसा में पूरब ने बिल्कुल सही कहा, वंडरफुल जी। लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए। ओके, अब आप इधर देखिए गौर से, दिख रहे हैं आपको ये प्लाइके सर्कुलरिस jejunum रीजन में, they are highly developed in the jejunum region. Now you can see this region, this is the ileum region, ileum region which is the longest region of the small intestine, जिसमें पियर्स पैचेस पाए जाते हैं। अच्छा, विलाई वर्ड का हम कई बार जिक्र करते हैं, ये उंगलियां क्यों दिखाई हैं यहाँ पे, आप देख पा रहे हैं, ये फिंगर जैसे ही तो हैं। What are villi? Single villi के लिए वर्ड यूज करते हैं villus. They are finger like projections, right? Where they are present? They are present in your small intestine. जैसे एक विलाई का स्ट्रक्चर दिखाना हो तो भाई ये एक विलाई है, इसके अंदर सेंट्रल लिम्फ वेसल भी होती है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, इसका भी अभी जिक्र करेंगे। विलाई के अंदर सेंटर में एक लिम्फ वेसल होती है and that lymph vessel is lacteal, right? What is lacteal? Lacteal is a central lymph vessel in the villi. अभी मैं विलाई के सेल्स बना के बताऊंगा। यहाँ पे देखो ये ऐसे कॉलमिनर सेल्स हैं, है ना, इनमें से कुछ म्यूकस सिक्रीट करने वाले भी होते हैं। इन सेल्स को एंटेरोसाइट्स कहते हैं। What are the cells of the villi called? They are called enterocyte. याद रहेगी ये चीज, एंटेरोसाइट। बिल्कुल आशुतोष, लैक्टियल्स जो होते हैं ना, they absorb the end products of fat digestion, important है।
एक सिंगल विलाई या विलस का डायग्राम देखिए, कौन से सेल्स प्रेजेंट है? एपिथेलियल सेल्स प्रेजेंट है। विलाई के अंदर एक सेंट्रल लिम्फ वेसल है। What is that central lymph vessel called? It is called lacteal. And as you said, lacteals absorb the end products of fat digestion, fatty acids and glycerol. Okay? ये रहे कॉलमिनर एपिथेलियल सेल्स और इन्हीं को हम कह देते हैं एंटेरोसाइट। क्या कहते हैं? एंटेरोसाइट। एक एंटेरोसाइट का एनलार्ज्ड व्यू अगर मैं बनाऊं तो उसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऐसे जो एपिकल सरफेस है ये फोल्डेड है और इसी को the folding of the plasma membrane is what is called microvilli. एक सिंगल एंटेरोसाइट की मेम्ब्रेन फोल्डेड है और उसी ने माइक्रोविलाई बनाया। तो विलाई के पास माइक्रोविलाई है जिसके कारण एब्जॉर्प्टिव सरफेस एरिया और ज्यादा बढ़ जाता है। ठीक है जी, क्लियर है? ये लिम्फ वेसल है, ऑफ कोर्स यहाँ पे ब्लड वेसल्स, कैपिलरीज, आर्टेरियोल्स ये सब भी होगा। This is also important, crypt of Lieberkuhn. ये जो ऐसे करके डिप्रेशन आपको दिख रहा है ना, ये क्रिप्ट ऑफ लाइबरकुहन एक तरह से इंटेस्टिनल ग्लैंड है। ये भी बहुत सारी चीजें सिक्रीट करते हैं जो अभी हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है, अब आप देखो ये मैंने ब्रश जैसी चीज दिखाई है ना, ये दिख रहा है, ये, ये यहाँ पे ये माइक्रोविलाई दिखाने के लिए microscopic projections, microvilli, they give the cells brush bordered appearance. और अल्टीमेट मकसद क्या है? To increase the absorptive surface area. Small intestine is the chief site for digestion and absorption. किसी भी चीज का digestion and absorption small intestine में है। आशुतोष आपने सही कहा, यहीं पे विलाई में बीच-बीच में अगर हमें दिखाने हैं तो मैं दिखा सकता हूं कि भाई ये वाला सेल म्यूकस सिक्रीट करने वाला सेल है, आपने सही नाम बताया, goblet cell. What are goblet cells? They secrete mucus. Where are they present? They are present in your small intestine. चलो देखो माइक्रोविलाई को गौर से। विलाई के ऊपर ये दिख रहे हैं ऐसे छोटे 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 ब्रश जैसे थे, अब हमने उन्हें बड़ा कर दिया। माइक्रोविलाई लाइक बनते हैं ना, इतने ब्यूटीफुल एनिमेशंस आपके लिए लेके आते हैं, सो लाइक जरूर किया करो साथ साथ। थैंक यू अदीबा बेटा, thank you so much. Succus entericus intestinal juice को कहते हैं। हम जिक्र करेंगे small intestine में तीन अलग-अलग तरह के डाइजेस्टिव जूसेस मिक्स होते हैं आके। पेनक्रियास से आने वाला पेनक्रियाटिक जूस, गॉल ब्लैडर में जो स्टोर्ड था वो बाइल जूस, और खुद इंटेस्टिनल ग्लैंड्स ने जो सिक्रीट करा है इंटेस्टिनल जूस।
एक और इंपॉर्टेंट बात, small intestine की हिस्टोलॉजी की, भाई अगर small intestine का सेक्शन काटेंगे, ट्रांसवर्स सेक्शन, तो क्या-क्या लेयर्स नजर आएंगी। सीक्वेंस याद रखना, ये लेयर्स बाकी regions में भी हैं, स्टमक में भी हैं, large intestine में भी हैं। The wall of small intestine is composed of the same four layers that make up the most of the GI tract. GI tract का फुल फॉर्म गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट। तो ज्यादातर रीजन में यही देखने को मिलेगा। म्यूकोसा, उसके नीचे सब म्यूकोसा, फिर circular muscles and longitudinal muscles मिला करके हम मस्कुलरिस लेयर कह देते हैं, और सबसे बाहर सेरोसा। तो सीक्वेंस याद रखना है, म्यूकोसा सबसे अंदर, सेरोसा सबसे बाहर। याद रहेगा सबको? मानसी बेटा क्लियर है जी? वंडरफुल। चलो आगे बढ़े। ये डायग्राम कहां से लिया गया है? This diagram is taken as it is from NCERT and it is important. ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है। अब ये सबसे बाहर वाली लेयर सेरोसा, सबसे अंदर वाली म्यूकोसा, और सबसे बीच में आपको ल्यूमेन दिख रहा है। म्यूकोसा के नीचे सब म्यूकोसा, और उसके बाद क्या क्या है जी? सर्कुलर मसल अंदर की तरफ, लॉन्गिट्यूडनल बाहर, और पूरी लेयर को मस्कुलरिस कह देते हैं। So you have to remember this sequence. The sequence is important. Question can be framed from this part, है ना। अब यहीं पे मैं आपको प्लेक्सिस भी बताऊंगा। प्लेक्सिस आप समझते क्या होता है? Plexus is the network of nerves. Plexus is network, जाल फैला होता है यहां पे न्यूरॉन्स का, network of nerves present in submucosa, तो सबम्यूकोसल प्लेक्सस कह देते हैं। And there is another plexus called Auerbach's plexus, वो सर्कुलर और लॉन्गिट्यूडनल मसल्स के बीच में है। तो दो तरह के प्लेक्सस होते हैं, सबम्यूकोसल प्लेक्सस और Meissner's plexus, which is present in submucosa as well as between submucosa and circular muscles. उसका काम होता है to regulate the secretion of the digestive juices. जो दूसरा प्लेक्सस है ऑर्बेक प्लेक्सस या मायंटेरिक प्लेक्सस, वो सर्कुलर और लॉन्गिट्यूडनल मसल्स के बीच में है और उसका काम होता है to regulate the intestinal movements. Right, याद रहेगा। माइंट्रिक प्लेक्सस, मिसनर्स प्लेक्सस, बिल्कुल सही बोला आपने, ये हुई ना बात। सो, दो तरह के प्लेक्सस हैं बच्चे, एक प्लेक्सस है submucosal plexus. What is the meaning of plexus? Plexus means network of nerve fibres. यहां पे plexus network of nerve fibres को रेफर कर रहे हैं। प्लेक्सस वर्ड हम जैसे ब्रेन में कोरॉइड प्लेक्सस कहते हैं, तो वहां पे ब्लड वेसल्स का नेटवर्क है। सबम्यूकोसल प्लेक्सस और दी मिसनर्स प्लेक्सस सबम्यूकोसा में इंटेस्टिनल जूस रेगुलेट करता है। और दूसरा क्या है? ऑर्बेक प्लेक्सस या myenteric plexus. Second plexus is Auerbach's plexus और मायंटेरिक प्लेक्सस किसके किसके बीच में? सर्कुलर एंड लॉन्गिट्यूडनल मसल्स के बीच में है। तो याद रहेगी ये चीज सबको? Khurshid, is it clear? Rahman, Sagar, Vinod, Vineet, Mansi, it's clear to all of you? Wonderful. Important है इसलिए एम्फेसिस देके बता रहा हूं। अच्छा बताओ ये क्या नजर आ रहा है, क्या दिखा आपको यहां पे, जल्दी से बताइए। Can anyone guess what is this? Can someone tell me? Devendra, Vansh, एक बार लिंक ज्यादा लोगों के साथ शेयर करना जरा अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप्स में और अपने सभी टेलीग्राम ग्रुप्स में। देखते हैं लोग ये पहचान पाते हैं या नहीं। कुछ बच्चे जवाब दे रहे हैं Ascaris lumbricoides. Is it Ascaris lumbricoides? Is it? Yes it is. देखो हम कहते हैं ना पेट में कीड़े हो गए, पेट में तो नहीं है, एक्चुअल में intestine में, वो तो हम लैंग्वेज में ऐसे बोल देते हैं पेट में कीड़े, तो इतने सारे वर्म्स हो सकते हैं क्या intestine में? यस, सर्जिकली निकालने पड़ते हैं। देख लो एज अ डॉक्टर आपके सामने ऐसा केस आ गया तो क्या करोगे? इनायत, ठीक है, चलो <laughs> आगे बढ़ते हैं। जो म्यूकोसा लेयर होती है ना, म्यूकोसा में एपिथेलियम है, कैसा है? कॉल्यूमिनर एपिथेलियम है, लेमिना प्रोप्रिया और उसके नीचे भी मस्कुलरिस म्यूकोसा लेयर होती है। ये सारे पीडीएफ नोट्स आपको मिल जाएंगे, चिंता बिल्कुल नहीं करनी है। आपने ज्वाइन करना है ना टेलीग्राम, टेलीग्राम पे कंप्लीट पीडीएफ मिलेगा। Mucosa has simple columnar epithelium which has many types of cells. वहां पे गॉबलेट सेल्स भी हैं। थोड़ी देर पहले किसी ने जिक्र करा था गॉबलेट सेल्स का। गॉबलेट सेल्स क्या सिक्रीट करते हैं? गॉबलेट सेल्स म्यूकस सिक्रीट करते हैं, याद रहेगा सभी बच्चों को। Intestine में कई तरह की ग्लैंड्स भी पाई जाती हैं जिन्हें इंटेस्टिनल ग्लैंड्स कहते हैं। Mucosa contains many deep crevices, मतलब दरारें, lined with glandular epithelial cells. Cells lining the crevices, they form intestinal glands. Submucosa region में है, ध्यान रखना, glands deeply submucosa layer में होती हैं। क्या सिक्रीट करती हैं? इंटेस्टिनल जूस, जिसका दूसरा नाम succus entericus. Another important thing, Paneth cells पर भी क्वेश्चन पूछा जाता है। इंटेस्टिनल ग्लैंड्स में पैनेथ सेल्स होते हैं और इसके अलावा एंटेरो एंडोक्राइन सेल्स भी हैं। एंटेरो एंडोक्राइन वर्ड जब हमने कह दिया तो इसका मतलब है कि ये किसी ना किसी तरह का हार्मोन बनाते होंगे। बिल्कुल, these entero endocrine cells they secrete intestinal hormones, जिसका हम आगे जिक्र करेंगे।
Paneth cells they secrete lysozyme, very important. Paneth cells lysozyme बना रहे हैं जो कि बैक्टीरियोसाइडल एंजाइम है, it ruptures the cell wall of gram positive bacteria, है ना। अब ये भी तो हो सकता है ना, आप भोजन कर रहे हैं, खाना खा रहे हैं, उसके साथ बैक्टीरिया आपके स्टमक को पार करके intestine तक पहुंच जाए। वैसे तो स्टमक में ही हाइड्रोक्लोरिक एसिड उसे मार डालेगा, सलाइवा में भी लाइसोजाइम है, लेकिन intestine के पास भी अपना डिफेंसिव मैकेनिज्म है कि पैनिथ सेल्स प्रेजेंट हैं जो लाइसोजाइम सिक्रीट करते हैं। जो एंटेरो एंडोक्राइन सेल्स मैंने अभी कहे वो कई तरह के होते हैं। एंटेरो एंडोक्राइन सेल्स अलग-अलग तरह के, एस सेल्स सिक्रेटिन हार्मोन बना रहे हैं। अब आप ये मत समझना कि ये सब चीजें एनसीईआरटी में नहीं है, बिल्कुल है, ये सारे हार्मोन्स के नाम हैं। सिक्रेटिन हार्मोन पढ़ा है ना आपने, तो मैं उसका सोर्स बता रहा हूं कि सिक्रेटिन कहां से आ रहा है, एंटेरो एंडोक्राइन सेल्स से। दूसरे सेल्स हैं C C K cells, full form है कोलेसिस्टोकाइनिन। सीसीके किसके लिए है एब्रीवेशन? कोलेसिस्टोकाइनिन के लिए। तो ये कोलेसिस्टोकाइनिन हार्मोन बनाते हैं। Then there are another cells, K cells, glucose dependent insulinotropic peptide या जीआईपी सिक्रीट करते हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम के हार्मोन्स बताऊंगा आपको, उसमें जीआईपी हार्मोन डिस्कस करेंगे। इसको गैस्ट्रिक इनहिबिटरी पेप्टाइड कहते थे पहले, अब हम इसे ग्लूकोज डिपेंडेंट इंसुलिनोट्रोपिक पेप्टाइड कहते हैं। तीन हार्मोन्स याद रखने, सिक्रेटिन, कोलेसिस्टोकाइनिन एंड जीआईपी। इनके क्या-क्या काम हैं वो सारे फंक्शंस आपको मैं अभी आगे बताऊंगा। जो लेमिना प्रॉपरिया रीजन है, किसका? म्यूकोसा का। जिक्र किसका कर रहे हैं? Histology of small intestine. मैंने कहा ना म्यूकोसा जो होती है उसमें एक तो एपिथेलियम है, उसके अलावा लेमिना प्रॉपरिया लेयर है। एपिथेलियम में आपने पढ़ा है स्ट्रक्चर में ना, वहां पे क्या है? Very important, areolar connective tissue जिसमें ढेर सारा माल्ट है, एम ए एल टी। अब ये माल्ट वर्ड जब आप क्लास ट्वेल्थ में ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज पढ़ोगे ना, इम्यूनिटी वाला चैप्टर, वहां पे आएगा गाल्ट माल्ट। तो ध्यान रखना माल्ट का फुल फॉर्म है mucosa associated lymphoid tissue. Okay जी। पियर्स पैचेस कहां प्रेजेंट है? इलियम रीजन में। सबको याद हो गया? क्लियर है जी? Adiba, is it clear? Mohan, Ayush, चलो आगे बढ़े। Next, Brunner's glands, very important feature of small intestine is Brunner's glands. कहां है? सबम्यूकोसा ऑफ duodenum में। लोकेशन पूछा जाएगा। This can be framed as a question in NEET. Where are the Brunner's glands present? Submucosa of duodenum. मैंने कहा था ना ड्यूओडेनल डाइजेस्टिव ग्लैंड्स भी इन्हें कहते हैं। ये क्या सिक्रीट करती हैं? एल्कलाइन म्यूकस, स्मॉल अमाउंट में बाइकार्बोनेट आयंस भी हैं, which will help to neutralize the गैस्ट्रिक काइम, जो स्टमक से काइम आगे पहुंचा, विच इज हाईली एसिडिक, जो small intestine में आया तो duodenum में पहुंचते ही उस काइम के एसिड को न्यूट्रलाइज करना आवश्यक है, तो वो ये काम करते हैं। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ें। So that was all about small intestine. So small intestine is the chief site for digestion and absorption. Small intestine के तीन हिस्से हैं, duodenum, jejunum, ileum. Small intestine की हिस्टोलॉजी बताई, mucosa, submucosa, circular muscles, longitudinal muscles, serosa. Small intestine में तीन डाइजेस्टिव जूसेस आके मिक्स होते हैं, पैनक्रियास से आने वाला पैनक्रियाटिक जूस, गॉल ब्लैडर से आने वाला बाइल जूस, बाइल जूस को बनाता लिवर है, स्टोर गॉल ब्लैडर करता है, एंड intestine के सेल्स स्वयं जो सिक्रीट करते हैं दैट इज इंटेस्टिनल जूस। ठीक है, small intestine क्लियर है जी। मोहम्मद शेख कह रहे हैं a good teacher can inspire hope, ignite the imagination and it initiates a kind of love for learning in you. बिल्कुल जी, सही कहा है आपने, बहुत ही ब्यूटीफुल बात कही है। इसी बात पे लाइक्स हो जाने चाहिए। Let's increase the number of likes. और फिर मैं आगे बढ़ता हूं large intestine के लिए, और साथ के साथ एक ये सर्जिकल प्रोसीजर दिखा करके थोड़ा सा आपके अंदर जोश जगाता हूं। large intestine देख पा रहे हैं आप, ये ऐसी होती है large intestine. डर तो नहीं लगेगा देख करके? large intestine में हम पढ़ेंगे सीकम, कोलोन, रेक्टम। कोलोन में ascending colon, transverse colon, descending colon, sigmoid और पेल्विक कोलोन, ये सब large intestine में हमने पढ़ना है। large intestine के फंक्शंस भी आपको बताऊंगा। आपको दिख गई शेप कैसी है large intestine की? large intestine में पाउच लाइक कॉन्स्ट्रिक्शंस बने होते हैं, इन्हें हम हॉस्ट्रा कहते हैं, इनका जिक्र अभी हम आगे करेंगे। large intestine को लार्ज क्यों कहा? क्योंकि इसका डायामीटर लार्ज है, because of its large diameter. Okay, लंबाई कितनी है? लगभग डेढ़ मीटर। small intestine की तो इससे ज्यादा थी, लेकिन small intestine का डायामीटर कम था, large intestine का डायामीटर ज्यादा है। It extends from ileum to anus. Ileum किसका हिस्सा है? small intestine का, duodenum, jejunum, ileum. तो ileum के बाद आगे शुरू होगा सीकम। ileum और सीकम के बीच में एक वेल्व बताया था ना, इलियोसीकल वेल्व, इलियोसीकल स्फिंक्टर। ठीक है जी, राइट। large intestine के कौन-कौन से हिस्से हैं? large intestine का पहला हिस्सा पाउच लाइक स्ट्रक्चर होता है, दैट इज कॉल्ड सीकम, और इसी के साथ एक क्वाइल्ड ट्यूब अटैच्ड होती है यहाँ पे। कोई मुझे बता सकता है इसको क्या बोलते हैं? सीकम के साथ एक ब्लाइंड क्वाइल्ड ट्यूब्यूल अटैच्ड है, Can you guess what is this? जल्दी से। यस, आदित्य ने, कनिष्क ने, साहिल ने सही कहा। सर इसको वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स कहते हैं। वर्म जैसी दिखती है। कई बार कुछ लोगों में अपेंडिक्स का इन्फ्लेमेशन हो जाता है, रुचिता, अर्शी बेटा, तो अपेंडिसाइटिस कहते हैं। फिर सर्जरी करके अपेंडिक्स निकालनी पड़ती है। प्रसन्न गौरव, ठीक है, अपेंडेक्टोमी कहते हैं उसे। Kanishk, is it clear? Vijay, appendicitis, inflammation of appendix. Appendix को ह्यूमंस में वेस्टिजियल माना जाता है। हाँ, कुछ लिम्फोसाइट्स जरूर होते हैं यहाँ पे। सीकम को भी वेस्टिजियल माना जाता है। हर्बीवोरस जानवरों में सीकम अपेंडिक्स डेवलप्ड होते हैं। सेलुलोज की digestion के लिए सिम्बायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं यहाँ पे। क्लियर है वंश? राइट मानसी? चलो, सीकम के बाद colon, then rectum and then anal canal. चलिए जी, पहले बात करते हैं सीकम की। एक पाउच जैसा स्ट्रक्चर है and it houses symbiotic microorganisms. Can you see this is caecum and this is appendix. ये ileum है। Ileum is a part of the small intestine, है ना, जहां पे ileum और सीकम आके मिल रहे हैं, यहीं पे तो बताया था इलियोसीकल वेल्व, इलियोसीकल स्फिंक्टर। Now <clears throat> caecum के साथ एक आउटग्रोथ अटैच्ड है जिसे वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स कहते हैं और इसे वेस्टिजियल माना जाता है। मतलब हमारे में ये फंक्शनल नहीं है। कभी जो एंसेस्ट्रल, अ, अ, रहे हैं एंसेस्टर्स हमारे, वहां पे जब हम इवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से कंपेयर करें तब हमें पता चलता है कि वहां पर ये स्ट्रक्चर फंक्शनल रहा है। Hello Shiva, how are you? बढ़िया, ठीक है जी आप? ओके, सो सीकम भी वेस्टिजियल है और अपेंडिक्स भी। ये वेल डेवलप्ड होते हैं हर्बीवोर्स में। हर्बीवोरस जानवर जो चारा खाते हैं उसमें मुख्य रूप से सेलुलोज है। सेलुलोज को डाइजेस्ट कराने के लिए सिम्बायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स चाहिए। कोई भी हायर एनिमल अपने आप मेटाजोन जो है अपने आप सेलुलोज डाइजेस्ट नहीं करते हैं, राइट। लोअर ऑर्गेनिजम्स अपने आप कर सकते हैं, प्रोटोजोन हो या बैक्टीरिया हो। हायर एनिमल्स अपने आप सेलुलोज नहीं डाइजेस्ट करते, उन्हें किसी सिम्बायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म की मदद लेनी पड़ती है। जैसे आपने र्यूमिनेंट्स के केस में भी पढ़ा है, है ना, जुगाली करने वाले जानवर जो होते हैं, कड च्यूइंग मैमल्स जिन्हें कहते हैं, उनका स्टमक कंपाउंड होता है जिसमें अलग-अलग चैम्बर्स होते हैं, र्यूमेन, रेटिकुलम, ओमेसम, एबोमेसम। तो उनके र्यूमेन एंड रेटिकुलम चैम्बर में cellulose digesting symbiotic micro organisms होते हैं ना, राइट। बिल्कुल सही जी। चलो मैं ठीक हूं शिवा, आगे बढ़ते हैं। अपेंडिक्स का इन्फ्लेमेशन हो जाए तो अपेंडिसाइटिस कहते हैं, और ह्यूमंस में कई बार अपेंडिक्स की सर्जरी करनी पड़ती है, उसे अपेंडेक्टोमी कहते हैं। What is appendectomy? It is surgical removal of appendix. Appendectomy is surgical removal of appendix, याद रखना है आपको, ओके।
नाउ ये आप देख पा रहे हैं क्या कर रहे हैं? बहुत पुराने समय में इजिप्शियंस जो थे, जब वो ममीज वगैरह बनाते थे ना, तो डेड बॉडी को जब चीर फाड़ रहे होते थे तो उनको उसके अंदर ना एक वर्म जैसी चीज दिखी, तो उन्होंने तभी से उसका नाम वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स रख दिया। large intestine में आगे बढ़ते हैं, सीकम के बाद आता है colon, ascending colon, transverse colon, descending colon, then sigmoid और द पेल्विक कोलोन। ओके, देखते हैं जी। Colon divided into four parts, ascending colon, transverse colon, descending colon, sigmoid colon, जिसे पेल्विक कोलोन भी कहते हैं। आप ये देखिए, ये वाला पूरा हिस्सा कहलाता है असेंडिंग कोलोन। यहां पे राइट हेपेटिक फ्लेक्सर है, राइट फ्लेक्सर मतलब बेंड, ये जो बेंड आ रहा है ना, राइट हेपेटिक फ्लेक्सर, ये वाला हिस्सा होता है ट्रांसवर्स कोलोन। यहाँ पे left hepatic, left colic flexure है, जिसे स्प्लेनिक फ्लेक्सर भी कहते हैं। फ्लेक्सर मतलब बेंड, कोलोन यहां से बेंड करती है और नीचे को आती है, और इतना हिस्सा डिसेंडिंग कोलोन कहलाता है। ये आगे का हिस्सा सिग्मॉइड या पेल्विक कोलोन कहलाता है। कोलोन में जो पाउच लाइक स्ट्रक्चर नजर आ रहे हैं ना, दे आर कॉल्ड हॉस्ट्रा। ये क्यों बनते हैं? Because the wall of colon has three columns of longitudinal muscles. वो जो लॉन्गिट्यूडनल मसल्स यहाँ पे कोलोन में प्रेजेंट है ना, the three columns of longitudinal muscles are called taeniae coli. Taenia solium मत कह देना, टीनिया सोलियम टेपवर्म है। Taeniae coli, three columns of longitudinal muscles. Contraction of these muscles, they form haustra. इसके अलावा यहां पे मासेस भी प्रेजेंट हैं, अपेंडिसेस एपिप्लॉइके कहते हैं। ओके, वो आप बेशक मत याद रखिए, ये याद रखना टीनिए कोलाई एंड उसके अलावा जो मैंने दूसरी चीज बोली that is haustra. Contraction of taeniae coli forms the haustra. एक एक्सरे पिक्चर को आप देख करके बता सकते हैं small intestine कौन सा है, large intestine कौन सा है। कैसे? हॉस्ट्रा से और टीनिए कोलाई से हम पहचान जाएंगे कि वो large intestine है। इज इट क्लियर जी Ayush? Now What is rectum? The last 20 centimeter of the GI tract is called rectum. आखिरी हिस्सा जो है 20 सेंटीमीटर और उसका टर्मिनल 2 से 3 सेंटीमीटर जो है वो एनल कैनाल कहलाता है। एंड आप जानते हैं एनस की एनस जो ओपनिंग है उसे रेगुलेट करते हुए दो स्फिंक्टर्स होते हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। This is rectum, right? This external opening is anus. अंदर आपको एनल कैनाल नजर आ रही है। ये दो स्फिंक्टर्स याद रखना, इंटरनल एनल स्फिंक्टर ये स्मूथ मसल से बना होता है, ये इनवॉलंटरी है। एक्सटर्नल एनल स्फिंक्टर में स्केलेटल मसल्स होते हैं और ये वॉलंटरी है।
इसका वॉलंटरी होना जरूरी है, है ना। वॉलंटरी मतलब अपने कंट्रोल में, स्केलेटल मसल। आप देखो डाइजेस्टिव सिस्टम की शुरुआत में टंग प्रेजेंट है, फेरिंग्स है, वहां भी स्केलेटल मसल है। डाइजेस्टिव सिस्टम के एंड में एनस को सराउंड करता हुआ एक्सटर्नल एनल स्फिंक्टर, वहां भी स्केलेटल मसल है जो कि वॉलंटरी है। बाकी एलिमेंट्री कैनाल में स्मूथ मसल्स हैं जो कि इनवॉलंटरी हैं। So entry to the digestive system and exit from the digestive system is under the voluntary control of the animal. अगर एनस में ये वॉलंटरी मसल, स्केलेटल मसल ना होते तो फीसेस कभी भी अपने आप बाहर पास आउट हो जाती, पता ही नहीं चलता हमें। क्लियर है जी, right? E coli bacteria large intestine में है, अभी उसका जिक्र करेंगे। मेरी बात समझ आई? क्लियर हुआ जो बात मैंने बोली? आयुष स्पैम मत कीजिए, इररेलेवेंट बात पूछ करके। ओके जी। Mucous membrane of the anal canal is arranged into longitudinal folds called anal columns या rectal columns of Morgagni भी कहते हैं। ओके, ठीक है जी। यहाँ पे आर्टरीज और वेन्स हैं। कई बार जो है रेक्टम रीजन में वेन्स एनलार्ज कर जाती हैं और तब पाइल्स या हेमोरॉइड्स हो जाते हैं ना। Anus has two sphincters, internal anal sphincter which is involuntary as I told you, external anal sphincter which is voluntary. Okay, याद रहेगा जी इतना, बिल्कुल क्लियर है सबिता? ठीक है जी, चलो आगे बढ़ सकते हैं। हिस्टोलॉजी ऑफ large intestine, अगर मैं large intestine का सेक्शन काटूं तो क्या नजर आएगा? थोड़ी देर पहले मैंने टीनिया कोलाई बोला था ना, portions of longitudinal muscles, they are thickened forming three conspicuous bands called taeniae coli. So अब आप देखो यहां पे ये रहे three columns of longitudinal muscles called taeniae coli. Contraction of these muscles form the pouches called haustra. And यहां पे फैटी अपेंडिसेस एपिप्लॉइके भी हैं, एपिप्लॉइक अपेंडिसेस भी इन्हें कह देते हैं। राइट, क्लियर है? आगे बढ़ूं। large intestine में tonic contractions of the bands they gather colon into a small pouches. जब उनमें एक मसल टोन डेवलप होती है तो वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और हॉस्ट्रा बनते हैं, जिसके कारण कोलोन का एक डिफरेंट तरह का अपीयरेंस हमें नजर आता है। Let's see what are the functions of the large intestine. Undigested food को large intestine स्टोर करती है, है ना। देन यहां पे पानी एब्जॉर्ब होता है, amino acid, ions, vitamins, bile salt, ये सब एब्जॉर्ब हो जाते हैं। large intestine स्वयं बाइकार्बोनेट आयंस एंड म्यूकस भी सिक्रीट करती है। किस लिए? To neutralise the acidity produced by bacteria. Large intestine में लाखों बैक्टीरिया हैं, ई कोलाई, स्ट्रेप्टोकोकस फिकैलिस, जो नेग्लिजिबल अमाउंट में सेलुलोज भी डाइजेस्ट कर लेते हैं। Bacteria E coli and Streptococcus faecalis ये कन्वर्ट करते हैं बिलीरुबिन पिगमेंट को यूरोबिलिनोजन एंड स्टर्कोबिलिनोजन में। कहां से बना है ये बिली यूरोबिलिन, ये बिलीरुबिन बिलीवर्डिन?
हीमोग्लोबिन के टूटने से, ठीक है जी। सो यूरोबिलिन और स्टर्कोबिलिन पिगमेंट ये बैक्टीरिया बना देते हैं। Some urobilinogens are absorbed into bloodstream and passed out through urine. Urine का येलो कलर किस कारण से है? यूरोक्रोम के कारण है। Arshi, maximum absorption of water small intestine में होता है, लार्ज में नहीं। बहुत से बच्चों को यह गलत पढ़ाया जाता है और वो गलत सोचते हैं कि maximum water is absorbed in large intestine. Wrong. Out of the things which are absorbed in large intestine, जो भी चीजें large intestine में एब्जॉर्ब हो रही उनमें से सबसे ज्यादा पानी है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि पूरी एलिमेंट्री कैनाल में सबसे ज्यादा पानी large intestine में। No, maximum water absorption occurs in small intestine. Clear है? याद रखिएगा, maximum water absorption small intestine में है। आगे पढ़ो, यूरोबिलिनोजेंस एंड स्टर्कोबिलिनोजेंस जो कि कोलन में रह जाते हैं वो कन्वर्ट होते हैं यूरोबिलिन और स्टर्कोबिलिन में, और यही पिगमेंट्स हैं जो फीसिस को, एक्सक्रीटा को येलोइश ब्राउन कलर देते हैं। जो एक्सक्रीटा है, फीसिस है, उसका कलर किस कारण से है? Because of stercobilin pigment, right ji, because of stercobilin pigment. Now जो बैक्टीरिया प्रेजेंट हैं वो अमोनिया भी बनाते हैं, इंडोल्स, स्केटोल्स, हाइड्रोजन सल्फाइड, जिसके कारण फीसिस की बैड स्मेल होती है। पेप्टाइड्स के ऊपर एक्ट करके बैक्टीरिया हाइड्रोजन गैस भी बनाते हैं, अमोनिया भी बनती है, मीथेन भी है, indole, skatole, hydrogen sulphide, all these things they give the bad smell to excreta or the bad smell to the feces, right? लिखा है ना, these are responsible for the odor of the feces. Odor is referring to what? Odor is referring to smell. थोड़ा बहुत सेलुलोज भी यहां पे डाइजेस्ट कर लेते हैं bacteria, but from energy point of view it is, uh, negligible. Okay, ठीक है जी। देखेंगे यहाँ पे large intestine से रिलेटेड कुछ और सर्जरी दिखाएं। Can you see this colon, large intestine पूरा एब्डोमिनल रीजन को फाड़ के बाहर निकाली गई है। डर तो नहीं लग रहा देख के? जिन बच्चों ने अभी तक लाइक का बटन नहीं दबाया है, सेशन को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर भी जरूर कीजिए, एंड सब लोग ANTHE एग्जाम के लिए जरूर जरूर एनरोल कीजिए। Aakash national talent hunt exam, video के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, वहां पे भी आपको लिंक मिलेगा। ठीक है जी। Mohammad Adnan, enjoying the session, great. बढ़िया से सर्जन बनाना है हमने आपको। इंटेस्टाइन में गैस भी बनती है ना, जिसे फ्लैटस कह देते हैं, ये टेक्निकल वर्ड है। The metabolic activity of the bacteria that, that creates the intestinal gas. Food with large amount of indigestible carbohydrate, जैसे आप फलियां खा लेंगे, बीन्स खा लेंगे, गोभी खाएंगे, प्याज खाएंगे, इससे ज्यादा गैस बनती है, है ना। ज्यादा कॉम्प्लेक्स पॉलीसेकेराइड खाएंगे तो ज्यादा गैसेस बनेंगी। चलिए जी, एक बार जरा हम क्विकली पूरी एलिमेंट्री, एलिमेंट्री कैनाल की समरी देखें। हमने क्या-क्या पढ़ा डाइजेस्टिव सिस्टम में, एलिमेंट्री कैनाल और digestive glands, एलिमेंट्री कैनाल में क्या-क्या चीजें हैं देखिए, एलिमेंट्री कैनाल में माउथ है, फेरिंग्स है, oesophagus, stomach, small intestine, large intestine. ये सारी चीजें मैंने आपको पढ़ा दी, ये कंप्लीट हमने कवर कर लिया है। अब हमने <clears throat> आगे क्या पढ़ना है जी? आगे हम पढ़ेंगे कि किस तरह से सारे फूड कंपोनेंट्स डाइजेस्ट होते हैं। What is, uh, uh, carbohydrate digestion, what is protein digestion, कहां पे शुरुआत होती है कार्ब प्रोटीन digestion की, कहां पे कंप्लीट होते हैं। स्टमक का स्ट्रक्चर बता चुका हूं, cardiac region, fundic region, body region, pyloric region. Small intestine बता चुका हूं, duodenum, jejunum, ileum. Large intestine बता चुका हूं, सीकम, कोलोन एंड रेक्टम। ठीक है, so I hope you have enjoyed the session. दिमाग के कपाट खुले हैं आपके, पूरे का पूरा पीडीएफ जो है हम आपके साथ शेयर करेंगे। कहां पे शेयर करेंगे? पीडीएफ नोट्स जो हैं वो आपके साथ शेयर किए जाते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल पर। So you have to join Aakash BYJU'S NEET official Telegram, right? ठीक है जी, अब आपसे विदा ले सकते हैं। मजा आया बताइए सब लोग, अच्छा लगा सेशन आपको? और पीछे के सेशन जरूर देख लेना, है ना। मैं फिर से अपना टाइम टेबल बता दूं कब कब मैं आपको लाइव मिलता हूं। ट्यूसडे थर्सडे को, ट्यूसडे और थर्सडे को 3 बजे भी और 5 बजे भी। 5 बजे को जेनेटिक्स पढ़ा रहा हूं ट्यूसडे एंड थर्सडे को। जेनेटिक्स के भी सारे वीडियोस चैनल पर अवेलेबल हैं, राइट। एंड फ्राइडे के फ्राइडे 6 बजे मिलता हूं ह्यूमन फिजियोलॉजी। इसके अलावा बाकी सभी टीचर्स भी आपको लाइव मिलते हैं, है ना। क्लियर है जी? सबने चैनल सब्सक्राइब कर लिया मानसी बेटा? चलो नमस्कार, bye bye, God bless you all, stay blessed.